हेलो नमस्कार साथियों, मैं आप सबका स्वागत करता हूं आप ही के यूट्यूब चैनल important MCQ by SANDEEP पे। जैसे आपको बताया कि इस वीडियो में मैं आपके साथ deled 4th sem exam की पेपर की तैयारी कर रहे हैं और इसके अंदर मैं आपके साथ सामाजिक_अध्ययन शिक्षण के कुछ महत्वपूर्ण 30 प्रश्न आपके साथ डिस्कस करूंगा और उसका हमारा आज पार्ट 1 है, ठीक है। और आइए आज की वीडियो आप शुरू करते हैं। इस वीडियो को आप अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा अपने सोशल मीडिया पर शेयर कर दो ताकि और भी बच्चे हमसे जुड़ सकें। और इस वीडियो की पीडीएफ पाने के लिए आप हमारी वेबसाइट पर जरूर विजिट कर लेना, जहां से आप बिल्कुल फ्री में इस वीडियो की पीडीएफ पा सकते हैं। आज का पहला क्वेश्चन है हमारा कि अठारह सौ सत्तावन ईस्वी विद्रोह के मुख्य कारण क्या है। इसके अंदर मैं आपके साथ 30 महत्वपूर्ण क्वेश्चन डिस्कस करूंगा और उसके साथ साथ मैं आपको इनके महत्वपूर्ण जो कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स भी मैं आपसे डिस्कस करता चलूंगा। अब आप बताओ कि अठारह सौ सत्तावन ईस्वी विद्रोह के मुख्य कारण क्या है। इसका क्या आंसर हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा सैनिक असंतोष तथा चर्बी वाले कारतूस का प्रयोग करना। फाइन। और अगर इससे पूछा जाए कि सिंबल यानी अठारह सौ सत्तावन ईस्वी का जो विद्रोह हुआ था इसका चिन्ह क्या है? इसका चिन्ह है कमल और रोटी, ठीक है। इसके अंदर कहा गया था कि जो ये चर्बी वाले कारतूस हैं इसके अंदर सुअर और गाय का मांस यूज करा जा रहा है, इसलिए ये, ये विद्रोह का कारण बना था। और नेक्स्ट यानी क्वेश्चन नंबर सेकंड आपके सामने, किस वर्ष में बैरकपुर में मंगल पांडे एक सैनिक ने चर्बी वाले कारतूस को मुंह से खोलने के लिए मना कर दिया था? ये इसलिए इन्होंने मना करा था। अब मैं देता हूँ ये ऐसा इन्होंने किस वर्ष किया था। पेपर में पूछा जाता है कि मंगल पांडे किस रेजिमेंट से थे, ये थे बैरकपुर रेजिमेंट, ठीक है। और ये किस वर्ष इन्होंने मना किया था? इसका आंसर हो जाएगा 29 मार्च अठारह सौ सत्तावन। पेपर में आपको वर्ष तो याद होगा लेकिन आपने इसके अंदर डेट जरूर याद रख लेनी है, 29 मार्च अठारह सौ सत्तावन, ठीक है। लेकिन जो रिवोल्ट की पहले डेट अनाउंस की गई थी कि 31 मई अठारह सौ सत्तावन को इस रिवोल्ट को शुरू करेंगे, लेकिन ये अपनी डेट से पहले शुरू हो जाता है, ठीक है। और नेक्स्ट यानी क्वेश्चन नंबर 3 आपके सामने, किसका बलिदान इस विद्रोह में पहली आहुति थी? अब मैं बताओ कि इस विद्रोह में सबसे पहले किसने अपना बलिदान दिया था? इसका क्या आंसर हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा मंगल पांडे ने, ठीक है। और इस समय यही पूछा जाता है कि गवर्नर जनरल कौन था इस विद्रोह के समय भारत में, तो वो था लॉर्ड कैनिंग। और नेक्स्ट यानी क्वेश्चन नंबर 4 था आपके सामने कि बैरकपुर के बाद यह विद्रोह कहाँ पर हुआ था? अब मैं बताऊँ कि बैरकपुर के बाद यह विद्रोह कहाँ पर हुआ था, इसका क्या आंसर हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा मेरठ में, ठीक है। और नेक्स्ट यानी क्वेश्चन नंबर 5 है आपके सामने, किस वर्ष में लखनऊ की बेगम हजरत महल ने अपने नाबालिग लड़के को नवाब घोषित कर दिया था? अब मैं बताऊँ ये ऐसा इन्होंने किस वर्ष में किया था, इसका क्या आंसर हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा 4 जून अठारह सौ सत्तावन को लखनऊ की बेगम हजरत महल ने अपने नाबालिग लड़के को नवाब घोषित कर दिया था, ठीक है। और ये 4 जून अठारह सौ सत्तावन को रेबेल लखनऊ में होता है, जिसकी लीडर बेगम हजरत महल थी, ठीक है। आप सिर्फ और सिर्फ इतना याद रख लेना। और नेक्स्ट यानी क्वेश्चन नंबर 6 था आपके सामने कि झांसी में किसने ब्रिटिश सेना से भयंकर टक्कर ली थी। मुझे आशा है कि इसका आंसर सही भी बच्चे सही देंगे कि झांसी में किसने ब्रिटिश सेना से भयंकर टक्कर ली थी। इसका क्या आंसर हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा झांसी की रानी, यानी क्या नाम? लक्ष्मीबाई, रानी लक्ष्मीबाई, ठीक है। और यू यहाँ पे भी 4 जून अठारह सौ सत्तावन को क्रांति स्टार्ट होती है। और यहाँ पे लीडर थी रानी लक्ष्मीबाई, जिसका रियल नेम है मणिकर्णिका, ठीक है। और इनके बचपन का नाम था मनुबाई और इनके पुत्र का नाम था दामोदर राव, ठीक है। और ये अडॉप्टेड सन था। ये सारी बातें आपने जरूर याद रख लेनी है। और इनकी मृत्यु अठारह सौ अट्ठावन को ग्वालियर में हुई थी। फाइन। और नेक्स्ट यानी क्वेश्चन नंबर सेवन था आपके सामने, 17 जून अठारह सौ अट्ठावन को कौन ब्रिटिश सेना से लड़ते हुए वीरगति को प्राप्त हो गई थी? देखो मैंने आपके साथ अभी अभी डिस्कस किया। इसका क्या आंसर हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा रानी लक्ष्मीबाई, ठीक है। इनकी मृत्यु अठारह सौ अट्ठावन को ग्वालियर में हुई थी। और नेक्स्ट यानी क्वेश्चन नंबर एट था आपके सामने, बिहार में अठारह सौ सत्तावन ईस्वी के विद्रोह का नेतृत्व किसने किया था? अब मैं बताओ इस विद्रोह में बिहार से किसने नेतृत्व किया था? इसका क्या आंसर हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा जगदीशपुर के कुंवर सिंह जी ने, ठीक है। पेपर में पूछ सकते हैं कि कुंवर सिंह जी का संबंध कहाँ से था? ये जगदीशपुर से था। फाइन। और नेक्स्ट यानी क्वेश्चन नंबर नाइन था आपके सामने कि ब्रह्म समाज की स्थापना किसके द्वारा की गई थी? अब सारे बच्चे मुझे बताएंगे कि ब्रह्म समाज की स्थापना किसके द्वारा की गई थी। इसका क्या आंसर हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा राजा राममोहन रॉय के द्वारा। और राममोहन रॉय को राजा की उपाधि किसने दी थी? वो अकबर द्वितीय ने दी थी। और नेक्स्ट यानी क्वेश्चन नंबर टेन था आपके सामने, ब्रह्म समाज की स्थापना कब की गई थी? अब मुझे बताओ कि राजा राममोहन राय ने ब्रह्म समाज की स्थापना किस वर्ष की थी? इसका क्या आंसर हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा 20 अगस्त 1828 को, ठीक है। और नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने, पहले भारतीय कौन थे जिन्होंने भारतीय समाज में बुराइयों के विरुद्ध विद्रोह किया था? ऐसे पहले भारतीय कौन थे जिन्होंने भारतीय समाज में जो बुराइयां थी उनके विरुद्ध में विद्रोह किया था? इसका क्या आंसर हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा राजा राममोहन राय थे। और नेक्स्ट यानी क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व था आपके सामने, प्रार्थना समाज की स्थापना किस वर्ष की गई थी? ये जितने भी मोस्ट इंपॉर्टेंट समाज हैं ये सारे आपके पेपर के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है, वो सारे मैं आपके साथ क्वेश्चन डिस्कस करूंगा। और हाँ, कल मैं आपके साथ हंड्रेड क्वेश्चन यानी एक मैराथन क्लास लेके आऊंगा, वो वीडियो भी आप सबने जरूर देखनी है और आप इन वीडियो को अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा जरूर शेयर करो। इसका क्या आंसर हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा 1867 में। प्रार्थना समाज की स्थापना 1867 में की हुई थी। और नेक्स्ट यानी क्वेश्चन नंबर थर्टीन था आपके सामने, आर्य समाज की स्थापना किसके द्वारा की गई थी? और सारे बच्चे मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर बताएंगे कि प्रार्थना समाज की स्थापना किसके द्वारा की गई थी 1867 में।
और आर्य समाज की स्थापना किसके द्वारा की गई थी? इसका आंसर हो जाएगा दयानंद सरस्वती। फाइन। और नेक्स्ट यानी क्वेश्चन नंबर 14 था आपके सामने, दयानंद सरस्वती ने आर्य समाज की स्थापना किस वर्ष की गई थी? देखो मैं आपको छोटी सी ट्रिक बता देता हूँ। देखो यहाँ पे या आ गया तो यहाँ पे भी दूसरे नंबर पर या आएगा, आपको याद रह जाएगा। आर्य समाज की स्थापना दयानंद सरस्वती जी ने की थी और ब्रह्म समाज की स्थापना राजा राम मोहन राय ने की थी। इसके अंदर आपका कोई भी कंफ्यूजन नहीं होगी। और दयानंद सरस्वती, सरस्वती जी ने आर्य समाज की स्थापना किस वर्ष की थी? इसका आंसर हो जाएगा 10 अप्रैल 1875 को। और नेक्स्ट यानी क्वेश्चन नंबर 15 था आपके सामने, राम किशन परमहंस कहाँ के एक महान संत पुरुष थे? अब मैं बताओ कि जो राम किशन परमहंस थे ये कहाँ के एक महान संत पुरुष थे? इसका क्या आंसर हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा बंगाल। और नेक्स्ट यानी क्वेश्चन नंबर 16 था आपके सामने, स्वामी विवेकानंद जी ने किस वर्ष में अपने गुरु के नाम पर रामकृष्ण मिशन की स्थापना की थी? अब आप बताओ कि जो स्वामी विवेकानंद थे उन्होंने अपने गुरु के नाम पर रामकृष्ण मिशन की स्थापना की थी। इसका क्या आंसर हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा 1897। देखो इस क्वेश्चन से क्या पता चलता है कि जो स्वामी विवेकानंद जी के गुरु का क्या नाम था, वो था रामकृष्ण परमहंस। फाइन। और नेक्स्ट यानी क्वेश्चन नंबर 17 था आपके सामने, थियोसोफिकल सोसाइटी की स्थापना कहाँ की गई थी? इस सोसाइटी की स्थापना कहाँ की गई थी? ये की गई थी अमेरिका में। ठीक है। और नेक्स्ट यानी क्वेश्चन नंबर 18 था आपके सामने, थियोसोफिकल सोसाइटी का मुख्यालय मद्रास में किस वर्ष स्थापित किया गया था? इस सोसाइटी की स्थापना अमेरिका में की गई थी, लेकिन इसका जो मुख्यालय है वो स्थापित किया गया था मद्रास में। ये किस वर्ष किया गया था? इसका आंसर हो जाएगा 1886 में। और नेक्स्ट यानी क्वेश्चन नंबर 19 था आपके सामने, सर सैयद अहमद खान के नेतृत्व में चलाए गए आंदोलन को किस नाम से जाना जाता है? अब मानता हूँ कि जो सर सैयद अहमद खान थे उन्होंने एक आंदोलन चलाया था, उनके नेतृत्व में एक आंदोलन चला था, उस आंदोलन को किस नाम से जाना जाता है? इसका क्या आंसर हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा अलीगढ़ आंदोलन। पेपर में ऐसे पूछ सकते हैं कि अलीगढ़ आंदोलन का नेतृत्व किसके द्वारा किया गया था, तो वो सर सैयद अहमद खान के द्वारा। और नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने, 1864 में किसने साइंटिफिक सोसाइटी की स्थापना की थी? अब आप बताओ कि 1864 में साइंटिफिक सोसाइटी की स्थापना किसके द्वारा की गई थी? इसका क्या आंसर हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा सर सैयद अहमद खान के द्वारा। ठीक है, मैं आपके साथ हर क्वेश्चन जो जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकते हैं वो सारे मैं आपके साथ डिस्कस करूंगा। और नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके सामने, अहमदिया आंदोलन 1889 में किसने किया था? आप बताओ ये आंदोलन की आज पेपर में डेट पूछ सकते हैं, वो है 1889, और ये किसने किया था? इसका आंसर हो जाएगा मिर्जा गुलाम अहमद ने। फाइन। और नेक्स्ट यानी क्वेश्चन नंबर 22 आपके सामने, इंडियन नेशनल कांग्रेस की स्थापना किस वर्ष की गई थी? अब सारे बच्चे मुझे आईएनसी इंडियन नेशनल कांग्रेस की स्थापना बताएंगे ये किस वर्ष की गई थी। इसका क्या आंसर हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा 28 दिसंबर 1885 को। ठीक है, इंडियन नेशनल कांग्रेस की स्थापना 28 दिसंबर 1885 को की गई थी, ठीक है। लेकिन जो इनका पहला सेशन था ये होना था पुणे में, लेकिन ये पुणे में नहीं होता, क्यों? क्योंकि वहाँ पे हैजा कोलेरा जो वो बीमारी फैल गई थी, ठीक है, इसलिए इसको इनके पहले सेशन को ट्रांसफ़र कर दिया था बॉम्बे में। आप इन सारी बातों को जरूर याद रख लेना। और नेक्स्ट यानी क्वेश्चन नंबर 23 आपके सामने कि इंडियन नेशनल कांग्रेस की स्थापना किसके द्वारा की गई थी। अब आप बताओ इसकी स्थापना किसके द्वारा की गई थी, इसका आंसर हो जाएगा ए ओ ह्यूम, ठीक है। और ये कहाँ से बिलोंग करते हैं, ये स्कॉटलैंड से बिलोंग करते हैं, फाइन। और जो इंडियन नेशनल कांग्रेस है इनका पहला सेशन बॉम्बे में हुआ था at Sir Tejpal Sanskrit college in Bombay, ठीक है। और उस समय प्रेसिडेंट यानी इसके अध्यक्ष थे उमेश चंद्र बनर्जी, जिनको डब्ल्यू सी बनर्जी भी कहा जाता है। और नेक्स्ट यानी क्वेश्चन नंबर 24 आपके सामने, बंगाल विभाजन की घोषणा लॉर्ड कर्जन ने किस वर्ष की थी। और हाँ, इसके साथ आपने ये भी याद रख लेना है कि जो इंडियन नेशनल कांग्रेस है इसके पहले सेशन में 72 डेलीगेट्स यानी पर्सन्स ने ऑल ओवर इंडिया से इसमें भाग लिया था। ये भी पूछा जाता है कि कितने पर्सन्स ने इसको अटेंड किया था, तो वो है 72, ठीक है। अब ये पॉइंट भी जरूर याद रख लेना। और इनका दूसरा सेशन कोलकाता में हुआ था, फाइन। ये सारी बातें आपने जरूर याद रखनी है। और नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा कि बंगाल विभाजन की घोषणा लॉर्ड कर्जन ने किस वर्ष की थी। अब आप बताओ कि इस विभाजन की घोषणा लॉर्ड कर्जन ने किस वर्ष की थी, इसका आंसर हो जाएगा 16 अक्टूबर 1905 को। और नेक्स्ट यानी क्वेश्चन नंबर 25 आपके सामने कि जलियांवाला बाग हत्याकांड कब हुआ था। ये आपको पता होगा कि जलियांवाला बाग हत्याकांड भी हुआ था और ये किस वर्ष हुआ था, इसका आंसर हो जाएगा 13 अप्रैल 1919 को, ठीक है। और इसका ये किसने कांड कराया था, ये जनरल डायर ने ऑर्डर दिए थे ओपन फायर के, तभी ये हुआ था। और उधम सिंह जी ने लंदन में जाके जनरल डायर की हत्या की थी। और नेक्स्ट यानी क्वेश्चन नंबर 25 आपके सामने कि समूचे देश में किस दिन खिलाफत दिवस मनाया गया था। अब बताओ कि पूरे देश में किस दिन जो खिलाफत दिवस है वो मनाया गया था, इसका क्या आंसर हो जाएगा, इसका आंसर हो जाएगा 19 अक्टूबर 1919 को ही, फाइन। और नेक्स्ट यानी क्वेश्चन नंबर 27 आपके सामने, गांधी जी ने असहयोग आंदोलन कब आरंभ किया था। अब आप बताओ कि जो असहयोग आंदोलन है वो किस वर्ष प्रारंभ हुआ था, इसका क्या आंसर हो जाएगा, इसका आंसर हो जाएगा 1 अगस्त 1920 को। आपने 1920 तो जरूर याद रखना ही है। और नेक्स्ट यानी क्वेश्चन नंबर 28 आपके सामने कि चौरी चौरा नामक स्थान किस राज्य में स्थित है। मुझे आशा है कि इसका आंसर सही बच्चे सही देंगे कि चौरी चौरा नामक स्थान किस राज्य में स्थित है, इसका आंसर हो जाएगा गोरखपुर उत्तर प्रदेश में, फाइन। जो गोरखपुर है वो उत्तर प्रदेश में स्थित है। इन दोनों में से एक ऑप्शन में आपको दिखेगा, आप देखते टिक कर देना। और नेक्स्ट यानी क्वेश्चन नंबर 29 आपके सामने कि चौरी चौरा घटना कब हुई थी। आपको पता होगा कि इसमें क्या हुआ था कि इसमें जो स्थानीय लोग हैं उन्होंने एक पुलिस स्टेशन यानी जो पुलिस चौकी होती है उसके अंदर उन्होंने करीब 22 लोगों को जिंदा जला दिया था, इसलिए ये चौरी चौरा घटना हुई थी और हमारे पेपर में पूछी जाती है। और ये गांधी जी से भी रिलेटेड है क्योंकि गांधी जी ने अपना एक आंदोलन भी इस घटना के बाद उन्होंने स्थगित कर दिया था, वो भी मैं आपके साथ आगे डिस्कस करूंगा। चौरी चौरा घटना कब हुई थी, इसका आंसर हो जाएगा 5 फरवरी 1922 को।
चौरी चौरा घटना हुई थी। और नेक्स्ट यानी आज का लास्ट क्वेश्चन हमारा, किस घटना के बाद गांधी जी ने असहयोग आंदोलन को समाप्त करने की घोषणा की थी? ये किस घटना के बाद किया था? ये किया था चौरी चौरा घटना के बाद। फाइन, आज की वीडियो में बस इतना ही। मुझे आशा है कि आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो आप इस वीडियो को लाइक करो, ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों के साथ शेयर करो ताकि और भी बच्चे हमसे जुड़ सके। और हम बहुत ही जल्दी अपनी नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे। जय हिंद, जय Bharat। Thank you and have a nice day.